कैसे हैं दोस्तों? एक स्टॉक है Ruchi Soya जिसने आज बहुत ही हलचल मचा के रखी हुई है और लोगों में बहुत ही उत्साह है, लोगों में बहुत क्यूरियोसिटी है कि ऐसा क्यों हो रहा है, क्या वजह है कि Ruchi Soya का जो शेयर है वो सुपर क्लाइंब कर गया, 6000% बढ़ गया। ये चार्ट आपके सामने है दोस्तों, जहां जनवरी में Ruchi Soya का रेट अगर आप देखेंगे सोलह रुपए इक्कीस रुपए के आसपास हुआ करता था, आज वो ग्यारह सौ चौबीस रुपए के आसपास नॉन स्टॉप चढ़ गया। ऐसा क्या हो गया? इस वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा ताकि आपको ये पूरा खेल समझ में आए, आप ये डिसीजन ले पाए कि आपको Ruchi Soya में अभी इन्वेस्ट करना है कि नहीं करना। अगर आपने इन्वेस्ट कर रखा है तो क्या करें। जनवरी में ये स्टॉक इसलिए चर्चा में था क्योंकि Ruchi Soya ने एक इंसॉल्वेंसी प्रोसीजर के जरिए पतंजलि ग्रुप के साथ टाई अप किया था और कंपनी का टेक ओवर हुआ था जनवरी में। उस टाइम पे काफी सारे इन्वेस्टर्स को बहुत बड़ा लॉस झेलना पड़ा था क्योंकि जिस तरीके से Ruchi Soya के स्टॉक्स के प्राइस नीचे आ गए थे उसकी वजह से। अभी Ruchi Soya के शेयर्स फिर से बहुत चर्चा में है। सत्रह जून को ग्यारह सौ तीस रुपए के आसपास शेयर लगा दिया था और आज ग्यारह सौ चौबीस रुपए का रेट आज भी चल रहा है। Ruchi Soya के इंसॉल्वेंसी प्रोसीजर के बाद ये शेयर सत्रह रुपए प्रति शेयर के रेट पे एनलिस्ट हुआ। उसके बाद ग्यारह सौ तीस रुपए पर शेयर के रेट के मतलब है लगभग छह हजार परसेंट का इंक्रीमेंट होना एक शेयर में। अचानक Ruchi Soya को क्या हो गया जो इतनी लंबी छलांग लगा दी? कितनी देर तक ये राइज बना रहेगा? और अगर ऐसा शेयर चढ़ा है तो इन्वेस्टर्स को ऐसे में क्या करना चाहिए? क्या और भी बाय करना चाहिए या वेट करना चाहिए प्राइसेस के गिरने का? ये सब जानने के लिए पूरा वीडियो अंत तक जरूर देखना पड़ेगा। और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब का बटन प्रेस कर लें, बेल नोटिफिकेशन को ऑन रखें ताकि ऐसे ही इंटरेस्टिंग नॉलेजेबल वीडियोस आपको हमेशा सबसे पहले मिलते रहें। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले मेरी एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप D-Mat अकाउंट खोलना चाहते हैं, Trading Account खोलना चाहते हैं इंडिया की नंबर वन कंपनी के साथ, that is Angel Broking, तो प्लीज आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पे जाके अपना अकाउंट खोल सकते हैं और अपनी इन्वेस्टमेंट की शुरुआत कर सकते हैं। आप समझते हैं Ruchi Soya का खेल। सबसे बड़ी न्यूज जनवरी में तब आई जब Ruchi Soya ने इंसॉल्वेंसी अनाउंसमेंट किया और फिर पतंजलि ने उसको एक्वायर किया। Ruchi Soya इंडिया का लार्जेस्ट एडिबल ऑयल मैन्युफैक्चरर है। इनके प्राइमरी प्रोडक्ट्स हैं edible oils, vanaspati, bakery fats and soya foods. Patanjali Ayurveda India का लीडिंग कंज्यूमर गुड्स मैन्युफैक्चरर है। Ruchi Soya के इंसॉल्वेंसी के बाद पतंजलि ने इसको एक्वायर करने के पीछे का रीजन बताया था कि इंडिया के एफएमसीजी मार्केट में लीडर बनना चाहता है और हिंदुस्तान यूनिलीवर को क्रॉस करके नंबर वन स्पॉट में पहुंचेगा। Ruchi Soya इंडिया में लीडिंग एडिबल ऑयल मैन्युफैक्चरर है और घर घर में इसका न्यूट्रेला जैसा प्रोडक्ट बहुत बिकता है। ऐसी कंपनी को एक्वायर करके पतंजलि एक झटके में अपने एफएमसीजी इंडिया मार्केट के होल्ड को बहुत बढ़ा सकती है। यही रीजन था Ruchi Soya को बाय करने का। पतंजलि ने Ruchi Soya डील के लिए चार हजार तीन सौ पचास करोड़ रुपए खर्च किए थे जनवरी में। उसके बाद कोविड नाइनटीन आया और लॉकडाउन के बाद इकोनॉमी सिनेरियो बहुत खराब हो गया, लेकिन फिर भी सत्रह रुपए प्रति शेयर में रिलिस्ट करने के बाद भी Ruchi Soya ने इतनी लंबी छलांग लगाई ग्यारह सौ तीस रुपए तक की।
Ruchi Soya इनलिस्ट होने के बाद पांच परसेंट सर्किट लिमिट और ट्रेडिंग की कंपलसरी डिलीवरी विंडो के कंडीशंस के साथ आया। इस ग्यारह सौ तीस रुपए प्रति शेयर की लिस्टिंग के बाद Ruchi Soya का ओवरऑल वैल्यूएशन अब इकतीस हजार छह सौ तिरानवे करोड़ है। ये काफी बड़े इंडियन कंपनीज जैसे Bosch limited, Punjab national bank और मदरसन सुमी लिमिटेड से ज्यादा है। अब सवाल उठता है कि ऐसा क्यों हुआ, क्या करें ये समझने से पहले ये समझना जरूरी होगा कि ऐसा क्यों हुआ। ऐसा इसलिए हुआ है कि Ruchi Soya के अभी मार्केट में उनतीस पॉइंट फाइव नाइन करोड़ शेयर्स हैं। इसमें से सिर्फ 28.59 लाख शेयर्स पब्लिक की होल्डिंग में है। इसका मतलब सिर्फ 0.97% ही पब्लिक होल्डिंग में है, बाकी 99.03% शेयर्स पतंजलि ग्रुप के पास ही हैं। अभी समझना ये पड़ेगा आपको कि मार्केट में जो शेयर ऊपर जा रहा है अगर उसकी क्वांटिटी कम हो यानी अवेलेबिलिटी कम हो तो उसका प्राइस ऊपर चढ़ना बहुत नॉर्मल है। एक्विजिशन प्रोसेस के जरिए पतंजलि ने साढ़े चार सौ करोड़ रुपए एक्स्ट्रा इन्फ्यूज किया है Ruchi Soya में प्रेफरेंशियल शेयर्स के जरिए। ये कैपिटल एंड इक्विटी इन्फ्यूजमेंट से पब्लिक को भरोसा आया था कि Ruchi Soya एक अच्छी कंपनी के हाथों में है जो बैक एंड से लेके फ्रंट एंड तक पूरा रिस्ट्रक्चर कर रही है और इसी वजह से इन्वेस्टर्स ने Ruchi Soya में थोड़ा भरोसा दिखाया। इसके साथ इंटरनेशनल रेटिंग एजेंसीज ब्रिकवर्क्स ने Ruchi Soya के लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म बोरोइंग्स को में भी स्टेबल आउटलुक दिया है। ब्रिकवर्क्स का मानना यह है कि Ruchi Soya का लिक्विडिटी पोजीशन फाइनेंशियल ईयर 2020 के 9 महीने में एडुकेट था। फाइनेंशियल ईयर 2021 में उनका कोई फिक्स्ड डेट ऑब्लिगेशन नहीं है। इसका मतलब यह भी है कि वर्कफोर्स मेंटेन करने के लिए उनके पास एनफ कैपिटल है। पतंजलि का एग्रेसिव मार्केट मूवमेंट और पाम प्लांटेशन को अब बढ़ाना एक और रीजन है जिसकी वजह से इन्वेस्टर्स ने इस पे भरोसा दिखाया। पतंजलि ने एक्विजिशन के टाइम पे ही एक टारगेट टर्नओवर डिक्लेयर किया था Ruchi Soya के लिए फाइनेंशियल ईयर 2020 में। उनके 20 से पच्चीस हजार करोड़ का टर्नओवर में से तेरह हजार करोड़ Ruchi Soya से ही आएगा, ऐसा प्रेडिक्ट किया था पतंजलि ने। जब इतनी बड़ी कंपनी ऐसा भरोसा देती है तो इन्वेस्टर्स जरूर आएंगे उनकी कंपनी में पैसा लगाने के लिए, और यही हुआ है Ruchi Soya के साथ। अब सवाल खड़ा होता है आगे क्या होगा, इन्वेस्टर्स क्या करें। अभी बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप इस पूरे सिचुएशन को समझें और फिर डिसीजन लें। इंडियन मार्केट के रूल्स के मुताबिक कोई भी कंपनी अगर लिस्टेड रहना चाहती है तो उसको मेजोरिटी स्टेक 75% से ज्यादा नहीं हो सकता। अभी Ruchi Soya में पतंजलि का स्टेक 99.03% है। इसका मतलब है कि पतंजलि को माइनॉरिटी शेयर्स के अमाउंट बढ़ाने पड़ेंगे बाय 24%। 29.59 करोड़ टोटल शेयर्स का 24% मतलब 7.10 करोड़ शेयर्स, इतने सारे शेयर्स इन्वेस्टर्स के पास आने वाले हैं अगले दिनों में। अभी पेंडेमिक की वजह से ये रुके हुए हैं शायद, लेकिन ये प्रोसेस बहुत जल्दी होगा, तब शायद Ruchi Soya के प्राइसेस में करेक्शन आए। आप उसके लिए वेट कर सकते हैं ताकि जब प्राइसेस थोड़ा कम हो तब आप Ruchi Soya के शेयर्स को खरीदें, क्योंकि कंपनी की रेटिंग्स काफी अच्छी है, ये ऊपर ही जाएगा। और इसकी पेरेंट कंपनी मतलब पतंजलि वो भी बहुत जोर शोर से Ruchi Soya में इन्वेस्ट कर रही है, इसलिए लॉन्ग टर्म आउटलुक बहुत बढ़िया है। लेकिन फिलहाल के लिए इस पे पैसा लगाने से पहले अपनी इन्वेस्टमेंट टाइमलाइन को चेक कर लीजिए। अप्रैल में पतंजलि बोर्ड में लगभग 1.8 करोड़ शेयर्स को एक non promoter entity Ashav advisory LLP को प्रेफरेंशियल बेसिस पे दिया था सात रुपए प्रति शेयर के रेट पे। ये अभी भी अलॉट करना बाकी है। इनका फिलहाल वैल्यूएशन है अठारह करोड़ कंपेयर टू तेरह करोड़ अलॉटमेंट के टाइम पे। इसका इसका मतलब Ruchi Soya के बहुत सारे शेयर्स मार्केट में आने वाले हैं। वो कैसे आएंगे, कैसे प्रेजेंट शेयर प्राइस राइज को कंप्लीट ट्रीट करेगी, ये जानने के लिए आपको न्यूज पे और हमारे चैनल पे नजर बना के रखनी पड़ेगी। दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। वीडियो पसंद आया तो लाइक करना ना भूले, कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर करें और अपने दोस्तों में जरूर शेयर करें। Thank you so much, take care, जय हिंद।